नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। sanskriti ias के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने इस एपिसोड में पूर्वोत्तर के एक जनजाति की चर्चा करने वाले हैं जो इस समय न्यूज़ में है। ये जनजाति है थाडो जनजाति और यहाँ के जो लोग हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि इस समय ये सुर्खियों में है। तो देखेंगे कि आखिर ये कौन है, कहाँ वास करते हैं, इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं और भारत के अलावा ये और कहाँ-कहाँ पाए जाते हैं। ये सारे बिंदु होंगे जिन पर हम चर्चा करेंगे। एक न्यूज़ ले लेते हैं जिस कारण से ये चर्चा में है। न्यूज़ है, will represent voice of suppressed Thadou tribes on new global body. ये कहा जा रहा है कि अब ये सप्रेस्ड जो लोग हैं इनकी आवाज़ का प्रतिनिधित्व करेंगे, जो थाडो जो ट्राइब्स हैं इनके लोग। और ये जो बात कही गई है ये खास तौर पे जनजातियों के लिए जो नए वैश्विक निकाय की बात चल रही थी उसी सम्मेलन में ये बात कही गई है। और थाडो जो स्टूडेंट एसोसिएशन है इसने अपने एक बयान में ये कहा है कि आठ घंटे की एक मैराथन वर्चुअल मीटिंग हुई और वहीं पर जहां पर कई सारे देशों के जो प्रतिनिधि थे, जिसमें America, Britain, Norway, Australia, Malaysia, ऐसे कई सारे देशों के जो प्रतिनिधि थे वो शामिल थे। और इन्होंने थाडो जनजाति के लोगों के संदर्भ में क्या है कि बातें की और इस जनजाति के लोग भी इस जो ये वर्चुअल मीटिंग हुई थी इसमें शामिल हुए थे और उसी में ये बात निकलकर सामने आई। तो अब चर्चा में ये है कि आखिर ये जनजाति है क्या। तो थोड़ा सा इस जनजाति के बारे में हम देखते हैं कि थाडो जो जनजाति है इसके, इस जनजाति के जो लोग हैं वे हैं कौन। तो देखिए, अगर हम अपने भारत की बात करें तो भारत का जो पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर है वहाँ पर इम्फाल जो वैली है, जो घाटी है, उससे सटे हुए जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, जो इलाके हैं, वहाँ पर थाडो जनजाति के लोग रहते हैं। और मूल रूप से अगर इनकी हम बात करें तो ये एक स्वदेशी जनजाति है, स्वदेशी लोग हैं। और जनगणना दो हज़ार ग्यारह की माने तो मणिपुर में जनसंख्या की दृष्टि से जो मैतेई है, जो जनजाति है, इसके बाद ये दूसरी ऐसी जनजाति है जो बड़ी संख्या में यहाँ पर वास करती है। और ख़ास तौर पे इनको अगर हम देखें तो भारत का जो पूर्वोत्तर राज्य असम है, नागालैंड है, मिजोरम है, और इसके साथ क्या है कि बर्मा से सटे हुए जो क्षेत्र हैं या चीन से सटे हुए जो क्षेत्र हैं वहाँ भी कुछ-कुछ इनकी जनसंख्या पाई जाती है। तो ये हमने देख लिया कि आखिर ये हैं कौन और कहाँ ये पाए जाते हैं। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि थाडो समुदाय के जो लोग हैं इनकी भाषा का संबंध कहाँ से है, इनकी दैनिक गतिविधियाँ या जीवन निर्वहन जो गतिविधियाँ हैं वे कैसी हैं। तो देखिए, ये जो लोग हैं, थाडौ जो भाषा है, ये मूल रूप से क्या है कि सीनो तिब्बती भाषा के अंतर्गत ये शामिल की गई है। मूल रूप से इस भाषा के संबंध की बात करें तो तिब्बती बर्मी जो फैमिली है उसी से जुड़ा हुआ, उसी से निकला हुआ इनकी भाषा को माना जाता है। और ये समुदाय जो है, इनके जो लोग हैं, सामान्य तौर पे अपने जीवन निर्वहन के लिए क्या है कि कुछ खास कहें तो घरेलू कार्यों में संलिप्त हैं, जैसे पशुपालन है, जीवन निर्वहन जो खेती है, शिकार करना, मछली पकड़ना, इस प्रकार के जो दैनिक कार्य हैं उनमें ये संलिप्त रहते हैं। खास तौर पे इनका जो मूल कहें जीवन निर्वहन का साधन है वो झूम कृषि है। और झूम कृषि के अंतर्गत क्या है कि ये लोग अपने जीवन या अपने खाने के लिए क्या है कि विभिन्न अनाज फसलों का उत्पादन करते हैं। आप जानते होंगे कि झूम कृषि क्या होती है कि ऐसे पहाड़ी पर्वतीय क्षेत्रों में कुछ समुदाय के द्वारा क्या किया जाता है कि वहाँ पर जो जंगल है, झाड़ियाँ हैं, उनको काट दिया जाता है, जला दिया जाता है और फिर वहाँ पर खेती की जाती है। जब धीरे धीरे उसकी उर्वरता कम हो जाती है तो ये समुदाय उस स्थान को छोड़कर फिर किसी दूसरे स्थान पर जाते हैं। वहाँ पर भी क्या है कि फिर इसी गतिविधि को अपनाते हैं, स्लैश बर्न, यानी कि वहाँ पर जो झाड़ियाँ हैं, जो वन है, उनको काटते हैं, फिर जलाते हैं, फिर वहाँ कृषि करते हैं। तो ये जो थाडौ समुदाय के जो लोग हैं, ये भी क्या है कि झूम कृषि के अंतर्गत क्या है कि विभिन्न अनाज फसलों का उत्पादन करते हैं। तो ये हमने देख लिया। अब इसके अलावा अगर बात करें कि जो थाडौ लोग हैं, इनका आवास क्या है, इनका रिलीजन क्या है, तो देखिए थाडौ जो लोग हैं ये छोटी छोटी बस्तियाँ बनाकर अलग अलग जंगलों में वास करते हैं, वहाँ पर रहते हैं। खास तौर पे जैसे घाटी वाले जो सटे क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये वास करते हैं। पर्वतमालाओं के शीर्ष पर या पर्वतमालाओं के ठीक नीचे स्थित जो प्लेसेस हैं वहाँ उस स्थान को ये प्राथमिकता देते हैं अपने बस्तियों को बनाने के लिए। गांव में किसी भी स्थापित शहरी योजना के अनुसार व्यवस्थित अभी इनको नहीं किया गया है तथा गांव की परिधि का कोई चिन्हांकन या उसको कहें तो सीमांकन नहीं किया गया। यानी कि अभी भी सरकार के स्तर पे देखें तो इस प्रकार के जो समुदाय हैं, थाडौ जो जनजाति है, इनके लिए कोई खास अभी तक प्रयास नहीं किया गया है या प्रयास भी किया गया है तो उससे ये समुदाय लाभान्वित नहीं हुआ है। इसके अलावा अगर बात करें तो ये जो थाडौ समुदाय है, मूल रूप से इस समय देखें तो ये ईसाई धर्म को मानने वाला समुदाय है, तो ये भी महत्वपूर्ण है, इससे जुड़े हुए भी प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर जो थाडौ समुदाय है वो इस समय चर्चा में क्यों है, इसकी विशेषताएं क्या हैं और इनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य थे उन पर हमने चर्चा की। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए विषय के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।